हेलो बच्चों तो आज हम पहला चेप्टर का exercise 1.2 करेंगे ठीक है तो जैसे मैंने बताया था हर दिन सुरू करने से पहले मैं आपको एक जीके का ग्यान बताऊंगा तो आज है दुनिया का सबसे जो ज्यादा हाइट वाला बेल्डिंग कौन सा है उसका नाम है भुष खलीफ भुष खलीफा यह दुबई में है अब देख सकते हूं यहाँ पर इसका नाम है भुष खलीफा और इसका हाइट है 830 मीटर के लगवग है ठीक है तो अभी शुरू करते है जैसे कि exercise 1.2 यह आपके सामने है और यहाँ पर दिया है कि write down a pair of integers whose sum is minus 7 अभी पहले हमको सोचना है 7 minus को थोड़े दर के लिए भूल जाते है 7 के लिए हमको क्या क्या करना पड़ेगा suppose 4 और 3 दोनों को plus कर देंगे तो 7 बन सकता है ठीक है और उसी case में minus अगर हम इसमें जोड़ देते हैं दोनों में आगर हम minus जोड़ देते हैं यानि कि minus 4 plus minus 3 हो सकता है minus 7 ठीक है तो क्या क्या case में हो सकता है जैसे दोनों minus है तो हो सकता है दोनों को plus कर देंगे तो minus ही रहेग अगर minus 1 plus है और अगर minus बाला बड़ा है तो भी हो सकता है जैसे एक example लेते हैं minus 8 suppose लेते हैं और plus लेते हैं 1 यह positive है ठीक है? उस case में भी आपका minus 7 यह आएगा ठीक है? अगर minus 8 के जगा पर हम minus 12 ले लेते हैं तो भी आप यहाँ पर कितना कर सकते हैं 5 कर देंगे तो भी minus 7 आएगा आपको एक ही करने के लिए बोला है तो इस में से कोई भी हो सकता है ठीक है? तो आगे चलते हैं next में difference is minus 10 difference यानि कि minus difference मानि कि minus करने से क्या होगा? minus 10 होना है ठीक है? अच्छी तरह इसको समझ लो डोनों का difference minus 10 होना है तो कब हो सकता है? सपोज हमने 20 लिया ठीक है? 20 से 10 को minus करेंगे तो होगा क्या? minus 10 नहीं होगा क्योंकि यह plus 10 होगा कब हो सकता है? जब minus बढ़ा हो यानि कि minus 20 और यहाँ पे आपका plus 10 है ठीक है? पर यहाँ पे दिया है difference तो यह भी नहीं हो सकता है ठीक है? तो क्या होगा? अब दुबारा हम इसको करते हैं ठीक है? minus 10 result क्या आना है? minus 10 कब हो सकता है? अब देखते हैं हम यहाँ पे सपोज लिख दिया minus 15 ठीक है? minus 15 minus यहाँ पे अगर हम minus 5 लिख देते हैं तो क्या होगा? हाँ जी बिल्कूल हो सकता है क्योंकि minus minus मिलके यहाँ पे plus हो जाएगा और यहाँ पे आपका minus 10 आ जाएगा same way में और क्या कर सकते है? जैसे आपने यहाँ पे लिख दिया minus 20 तो minus 20 से क्या minus करेंगे? minus 10 अगर minus करेंगे आप तो फिर आ सकता है यह दोनों मिलके plus हो जाएगा तो यहाँ पे minus 10 हो सकता है ठीक है? यह खतम हो गए अभी next question है sum is 0 यानि कि एक plus बला और एक अगर minus बला को हम plus करते हैं तो उस case में यह 0 आएगा यह बहुत ही basic चीजे हैं इसको आप जानना बहुत जरूरी है तो minus 5 plus sum करना है इसलिए plus रहेगा plus 5 plus minus 5 दोनों मिलके 0 इस 5 के जगा पे आप कुछ भी डाल सकते हो 8 डाल सकते हो और यहाँ भी minus 8 डालो अगर यहाँ पे 10 डालते हो तो यहाँ भी minus 10 डालो तो उस case में सारे case में यहाँ पे 0 आ जाएगा ठीक है अभी next question में चलते हैं write a pair of negative integers whose difference is gives 8 यानि कि 2 negative integers लिखना है जिसका difference आपको 8 डेगा ठीक है तो उस case में आप मान के चलते हैं 1 minus 3 हमने लिख दिया और एक difference है यहाँ पे ऐसा क्या लिखेंगे कि यहाँ पे plus 8 आएगा इसको ध्यान से दिखिएगा plus 8 लाना है तो क्या हाँ क्या लिखना है इस पे ऐसा कोई minus लिखना है जिसको यह मिलने से plus हो जाएगा ठीक है जिसको यह लिखने से plus हो जाएगा यानि कि यहाँ पे अगर हम minus 11 लिख देते हैं तो फिर यह दोनों मिलके plus हो जाएगा तो plus 11 बन जाएगा यह minus 3 है तो यह plus 8 बन जाएगा यानि कि minus 13, minus 13 होने से आपका यहाँ पे 8 बन जाएगा, ठीक है? तो यह solve हो गया, write a negative integer and a positive integer whose sum is minus 5, sum यानि प्लस करना है, result क्या आना है? minus 5 आना है, यह चीज़ को आप आराम से समझे, plus करना है, sum मतलब plus करना है, result आना है, minus 5, ठीक है? एक negative, एक positive, एक negative, एक positive, minus 5 आना है, तो negative बाला बड़ा होना जरूरी है, कुछ भी कर लिजिए, minus 12, तो plus बाला क्या होगा? उससे कम होगा, यानि कि 7, ठीक है? तब निकलेगा, यहाँ पे अगर आप 8 करना चाहते हो, minus 8, तो plus क क्या हो जाएगा? 3 हो जाएगा, तब भी आपका result आएगा, minus 5, ठीक है? यह भी हो गया, write a negative integer and a positive integer whose difference is minus 3, difference यानि कि negative, कितना होगा? minus 3 होगा, ठीक है? अब difference है, एक negative, एक positive, क्या कर सकते हैं? negative को पहले लिखते हैं, सपोज यहाँ पे हमने लिखते है, minus 2, छोटा है तो इसका छोटा लिख दिया, अब ऐसा क्या minus करने से, एक positive लिखना है, यहाँ तो एक negative होगे, अब एक positive लिखना है, तो क्या positive लिखने से, आपका minus 3 होगा, अगर यहाँ पे 1 लिखते हैं, तो minus 3 हो जाएगा, सेम उए में अगर यहां माइनस 1 होता, तो यहां पर आप 2 लिखते, तो भी माइनस 3 होता, क्योंकि यहां पर difference दिया है, ठीक है, क्या दिया है, right, whose difference, ठीक है, अब 1 और 2 खतम हो गया, next वीडियो में हम 3 नमबर कुष्चन के आगे करेंगे, so thank you, stay tuned, आगे देखते रीगा,